हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से हमारे चैनल Johar jharkhand tech में आपका बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि फ्रेंड्स आपको पता है कि कस्तूरबा गांधी बालिका आवासीय विद्यालय में इसी मंथ वैकेंसी आने वाली है और इसी को लेकर आपके मन में बहुत सारे कन्फ्यूजन हैं और आपके कन्फ्यूजन थे जिसको दूर करने के लिए मैंने एक वीडियो भी बनाई, लेकिन अभी भी मैं देख रहा हूँ कि बहुत सारे छात्र कन्फ्यूजन में हैं। तो इस वीडियो में आपके सारे कन्फ्यूजन दूर, दूर करने के लिए आया हूँ और आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आएगी। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं और वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे एक विनती है कि अगर चैनल में चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ वीडियो को लाइक ज़रूर करें। तो दोस्तों चलिए आगे बढ़ते हैं और आपके सारे कन्फ्यूजन इस वीडियो में दूर कर देता हूँ। तो देखिए सबसे पहले मैं बता दूं, ये जो वैकेंसी आने वाली है कस्तूरबा गांधी बालिका आवासीय विद्यालय के लिए आने वाली है। और यहाँ आपके मन में सबसे बड़ा प्रश्न ये है कि ये जो वैकेंसी आएगी इसमें क्या मेल भर सकते हैं, यानी जो पुरुष है वो भर सकते हैं या नहीं। तो मैं आपको बता दूं इसके लिए सिर्फ फीमेल कैंडिडेट ही इसको अप्लाई कर सकते हैं, यानी आपकी कोई बहन, आपकी कोई दीदी या कोई भी रिश्तेदार इस फॉर्म को भरना चाहती है कस्तूरबा गांधी बाला बालिका आवासीय विद्यालय में यदि फॉर्म भरना चाहती है तो उसके लिए ये फॉर्म सूटेबल है। ये आपका पहला कन्फ्यूजन मैंने दूर कर दिया। अब देखिए दूसरा कन्फ्यूजन जो है दोस्तों, ये वाला जो नोटिस मैं दिखा रहा हूँ दोस्तों ये पिछले साल का है, इस साल का नहीं है, तो इसी प्रकार का रहेगा। और मैं यहाँ पर आपको पूरा नियम कानून बताने वाला हूँ कि किस टाइप का नियम कानून रहेगा। तो दूसरा जो कन्फ्यूजन आपके मन में आता है कि आपका जो योग्यता कितना होना चाहिए। देखिए विज्ञान शिक्षिका, भाषा शिक्षिका, सामाजिक विज्ञान शिक्षिका, गणित शिक्षिका, तो ये सब के लिए दोस्तों अलग अलग है, ठीक है। मतलब ये भाषा विज्ञान ये सब के लिए देखिए विज्ञान शिक्षिका, भाषा शिक्षिका, सामाजिक विज्ञान शिक्षिका, गणित शिक्षिका, इसके लिए देखिए क्या चाहिए, पचास परसेंट अंक आपका होना चाहिए, मान्यता या विश्वविद्यालय से आपका पचास परसेंट मार्क्स होना चाहिए, ठीक है, स्नातक में। और जो भी आरक्षित कोटि के अंतर्गत आते हैं यानी ओबीसी या एसटी एससी जो भी आते हैं उनके लिए पैंतालीस परसेंट चाहिए मार्क, ठीक है। और प्रशैक्षणिक अर्हता मान्यता प्राप्त प्रतिष्ठान से बीएड होना चाहिए, ठीक है, अभी बीएड होना चाहिए। और तीसरा जो चाहिए वो शिक्षक पात्रता परीक्षा में पास होना चाहिए। राष्ट्रीय अध्यापक परीक्षा परिषद द्वारा निरूपित मार्गदर्शी सिद्धांतों के अधीन jharkhand सरकार के द्वारा, jharkhand सरकार के द्वारा आयोजित, यानी jharkhand सरकार क्या आयोजित करती है, जेटेट। तो यहाँ पर देखिए सिक्स टू एट तक के लिए आयोजित अध्यापक पात्रता परीक्षा यानी जेटीईटी में उत्तीर्ण आवेदित विषय के अनुसार जो लागू हो, ठीक है, यानी आप जिस सब्जेक्ट में आप पास किए हैं जेटेट तो उसके अनुसार आपका बहाली होगा, यानी जेटेट यहाँ पर मस्ट कर दिया गया है, ठीक है। अब जेटेट को मस्ट किया गया है और आपका मन में ये भी कंफ्यूजन आ रहा होगा कि सी टेट को वैलिडिटी देगा कि या वैलिड करेगा या नहीं, या सी टेट इसके लिए मान्य होगा या नहीं, तो वो मैं आगे बताऊंगा। उससे पहले यहाँ पर देखिए आपका जो वेतन रहेगा आपका दस हज़ार रुपया रहेगा, ठीक है। और और एक कन्फ्यूजन ये आता है आप लोगों का कि इस फॉर्म को jharkhand से बाहर के लोग भर सकते हैं या नहीं, तो मैं बता दूं इस फॉर्म को jharkhand से बाहर के लोग भर नहीं सकते हैं, सिर्फ jharkhand के लोग ही भर सकते हैं। और इस फॉर्म को जो भी भरेंगे सब अपने अपने ज़िला वाइज भरेंगे, मतलब जो भी ज़िला है, jharkhand में चौबीस ज़िला है तो चौबीसों ज़िला में अलग अलग वैकेंसी निकलेगा और सिर्फ उसी ज़िले के लोग ही उस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। अब देखिए आगे, बहुत लोगों का ये कन्फ्यूजन आता है दोस्तों कि शारीरिक शिक्षा में अगर हमको अप्लाई करना है तो इसके लिए क्या-क्या योग्यता होनी चाहिए। तो देखिए, यदि आप शारीरिक शिक्षा में अप्लाई करते हैं तो आपका 45% मार्क्स होना चाहिए हाँ ग्रेजुएशन में, और साथ ही साथ आपका जो एस टी एस सी में आते हैं उनका 40% कम से कम होना चाहिए। और प्रशैक्षणिक योग्यता जो होना चाहिए मान्यता प्राप्त प्रतिष्ठान से बी पी एड एवं डी पी एड, यहाँ पर जे टेट का उल्लेख नहीं है, ठीक है, आप याद रखिएगा इसके लिए जे टेट का उल्लेख नहीं है, ठीक है। तो ये बात आप ध्यान दीजिएगा। मैं बता दूं अभी हेमंत सरकार है तो हेमंत सरकार अलग कोई नियम निकालती है तो उसका मैं नहीं कह सकता हूं, लेकिन ये पुराना नियम जो है उसके अनुसार मैं बता रहा हूं, तो ध्यान दीजिएगा, इसी प्रकार आपका रहेगा। देखिए इसके लिए आपको वेतन आठ हज़ार रुपया मिलेगा, ठीक है। शारीरिक शिक्षा यानी फिजिकल टीचर बनना चाहते हैं आप, फिजिकल एजुकेशन के टीचर बनना चाहते हैं तो आपको ये जो वेतन है ये आपको मिलेगा आठ हज़ार रुपया, ठीक है। लेखपाल से कंप्यूटर के लिए आपका वही है नियम कानून जो मैंने बताया। मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से वाणिज्य या स्नातक, वाणिज्य स्नातक यानी बीकॉम द्वितीय श्रेणी से उत्तीर्ण कम से कम होना चाहिए। तकनीकी अर्हता मान्यता प्राप्त प्रतिष्ठान से यानी डीसीए का सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए। हिंदी एवं अंग्रेजी टाइपिंग के साथ टेली कार्य करने की क्षमता होनी चाहिए। लेखपाल सह कंप्यूटर ऑपरेटर के लिए ऐसा योग्यता मांगी जाती है। दोस्तों अभी तक तो कोई रोस्टर तैयार नहीं हुआ है और सब ज़िले में अलग-अलग निकलेगा, तो जहाँ जैसी वैकेंसी होगी उस प्रकार निकलेगा। चलिए ये सब मैंने क्लियर कर दिया आपका। और देखिए आप लोग बहुत बार क्वेश्चन करते हैं कि सर मैंने टीजीटी किया है, आ, मैंने ग्रेजुएशन किया है या मैंने ये कोर्स किया है, तो क्या मैं अप्लाई कर सकती हूँ, क्या मैं पीजीटी किया हूँ तो अप्लाई कर सकता हूँ। तो देखो भाई आप पीजीटी करो। बहुत बार दोस्तों मेरे पास ये प्रश्न आते हैं कि सर मैंने पीजी किया है, मैंने ग्रेजुएशन किया है, मैंने फलना किया है, मैंने ढाकना किया है, तो क्या मैं अप्लाई कर सकता हूँ? तो मैं आपको एक ही चीज़ बता देता हूँ कि आपने जेटेट यदि पास नहीं किया है, ये तीनों या सिर्फ ये जो है शारीरिक शिक्षक, शारीरिक शिक्षिका के लिए आप शारीरिक शिक्षिका को छोड़कर कोई भी सब्जेक्ट में अप्लाई करते हैं तो आपको जे टेट पास होना ज़रूरी है। और सी टेट की बात यदि करते हैं तो वो मैं आगे बताऊंगा, मैं हमेशा कह रहा हूं। तो ठीक है, ये सब आपका प्रॉब्लम क्लियर हो गया। मतलब आपको जे टेट अनिवार्य है या बीएड भी अनिवार्य है। आप बीएड नहीं किए हैं तो इस फॉर्म को नहीं भर सकते हैं, याद रखिएगा। बार बार आप लोग कमेंट नहीं कीजिएगा। बीएड पास हैं तो ही भर सकते हैं, चाहे आपके पास और कोई भी डिग्री हो, मैं बीटेक की हो, एमटेक की हो या कुछ भी, आपने आपके पास बीएड का डिग्री है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, अब देखिए कुछ लोग कमेंट करते हैं कि सर मैंने डीएलएड किया हुआ है, यानी डिप्लोमे diploma in elementary education DElEd किया है। ठीक है, डीएलएड मैंने किया है तो क्या हम अप्लाई कर सकते हैं? तो जी हाँ, आप नहीं अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर डीएलएड के लिए कोई जगह नहीं है, क्योंकि देखिए दोस्तों यहाँ पर जो आपको बच्चे पढ़ाने रहते हैं इस स्कूल में, तो यहाँ पर आपको आठ से आठ से मतलब छः से आठ और नौ से बारह क्लास के बच्चों को पढ़ाना रहता है, तो यहाँ पर डीएलएड वालों को मौका नहीं दिया जाता है। ठीक है, यही सब आपका कन्फ्यूजन था जो मैं आपको दूर कर दिया। अब लास्टली यही कन्फ्यूजन है आपका कि क्या सी टेट को मान्यता मिलेगा। बहुत सारे प्रश्न जो आ रहे हैं वो ये है कि क्या सी टेट को फ़ायदा मिलेगा या सी टेट को मौका मिलेगा। तो दोस्तों मैं इस वीडियो में बताता हूँ कि सी टेट को मौका मिलेगा या नहीं। ठीक है, तो देखिए दोस्तों सी टेट जो है वो यहाँ पर मौका देगी या नहीं ये सरकार के ऊपर डिपेंड करता है। ठीक है, क्योंकि सरकार ने अभी तक जे टेट का एग्ज़ाम मात्र दो बार लिया है और सरकार को भी ये बात पता है कि हमने जे टेट को मात्र दो बार ही लिया है और बाकी बात जो छात्र बाद में पास हुए हैं तो क्या हमको सी टेट को मौका देना चाहिए या नहीं। मुझे लगता है दोस्तों कि सरकार को इस बार सी टेट को भी मौका देना चाहिए यहाँ पर, क्योंकि आपने जे टेट लिया ही नहीं है तो भैया ऐसे में तो सिर्फ 2013 और 16 पास वाला लोग को ही मौका मिल जाएगा, तो फिर से टेट वाला सी टेट वाला को कैसे मौका मिलेगा। और अगर सरकार चाहेगी कि नहीं हम जे टेट वाला को ही देना चाहते हैं तो भैया वो दे सकती है, लेकिन ये सरकार के ऊपर डिपेंड है। ठीक है, लेकिन मुझे आशा लगता है ऐसा कि सी टेट वाला को भी मौका मिलेगा। तो फ्रेंड्स ये था एक ज़बरदस्त वीडियो जो मैं आपके सारे कन्फ्यूजन दूर कर रहा हूँ। मैं जानता हूँ कि आपके प्रश्न कभी ख़त्म होने वाले हैं नहीं, मैं इतना कुछ बता दिया फिर भी आपके प्रश्न हंड्रेड परसेंट मेरे पास आएंगे, लेकिन मैं उनको भी सॉल्व करूँगा। तो फ्रेंड्स आप लोगों से विनती है कि चैनल को सपोर्ट करें, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, Johar jharkhand, वंदे मातरम।